हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हम पढ़ेंगे Transforming principle, जो कि एक पार्ट है जेनेटिक मटेरियल की खोज का। ग्रिफिथ, फ्रेडरिच ग्रिफिथ साइंटिस्ट थे जिन्होंने Transforming principle दिया था 1928 में। इन्होंने सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट्स किए थे डिफरेंट डिफरेंट बैक्टीरियाज के ऊपर, बट जो स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी बैक्टीरिया था, जो निमोनिया का, उसने बहुत ही अच्छा ट्रांसफॉर्मेशन शो किया था। आइए हम देखते हैं उन्होंने क्या एक्सपेरिमेंट किया था। तो सबसे पहले उन्होंने एक कल्चर प्लेट में, एक कल्चर प्लेट में उन्होंने दो कॉलोनीज को ग्रो किया, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी की कॉलोनीज, जिसमें एक में उन्होंने ग्रो किया एस स्ट्रेन वाले बैक्टीरियाज और दूसरी कल्चर प्लेट में उन्होंने ग्रो किया आर स्ट्रेन वाले बैक्टीरियाज। यह है आर स्ट्रेन एंड यह है स्मूथ स्ट्रेन। जो स्मूथ स्ट्रेन था, अब मैं यहाँ पे कुछ डिटेल्स लिख रही हूँ स्मूथ स्ट्रेन की। जो स्मूथ स्ट्रेन बैक्टीरिया था उसमें, स्मूथ स्ट्रेन जो बैक्टीरिया था उसमें एक म्यूकस की लेयर थी उनकी बॉडी के ऊपर, जो कि क्या कर रहे थे, निमोनिया कॉज कर रहे थे, निमोनिया इन्फेक्शन जो है वो कॉज कर रहे थे। अब सिंपल सी बात है, अगर कुछ म्यूकस होगा, कुछ चिपचिपा मटेरियल होगा, तो वो इजीली आपकी, आपसे बॉडी से अटैच हो जाएगा और वो इन्फेक्शन फैलाएगा। और अगर वो कुछ रफ सब्सटेंस है तो वो इजीली पास आउट हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, हम आइसक्रीम खाते हैं, कुछ भी, आ, ऐसा कुछ चिपचिपा मटेरियल खाते हैं जो हमारे गट में जाके स्टिक हो जाता है और इन्फेक्शन कॉज कर देता है, है ना। सेम यहीं पे भी हो रहा है, यहाँ पे भी हो रहा है। यहाँ पे जो स्मूथ स्ट्रेन है, लाइक ये एक बैक्टीरिया है, एस स्ट्रेन वाला बैक्टीरिया, और उसके ऊपर एक म्यूकस की लेयर है, पॉलीसेकेराइड लेयर। ओके, सो ये जो स्मूथ स्ट्रेन है ये इसके ऊपर म्यूकस की लेयर होती है जो कि निमोनिया इन्फेक्शन कॉज करता है। इस इनने क्या किया, इस एस स्ट्रेन को उन्होंने इंजेक्ट किया एक माइस के अंदर। किसमें इंजेक्ट किया, एक माइस के अंदर। जब उन्होंने एक माइस के अंदर, ओके, मैं यहाँ पे एक माइस बना देती हूँ, दिस इज द माइस। जब एक माइस के ऊपर उन्होंने इस एस स्ट्रेन को इंजेक्ट किया तो ये जो माइस था इसकी डेथ हो गई। ये जो माइस था ये डाई हो गया, इसकी डेथ हो गई, इसको इन्फेक्शन हो गया। इन्फेक्शन के कारण ये जो माइस था ये मर गया। फिर उन्होंने क्या किया, ये जो आर स्ट्रेन वाले बैक्टीरियाज थे उसको उन्होंने माइस में इंजेक्ट किया। जब उन्होंने आर स्ट्रेन वाले बैक्टीरियाज को इंजेक्ट किया, इंजेक्ट किया माइस के अंदर, तो ये जो माइस था ये नहीं मरा। इस माइस के अंदर कोई भी इन्फेक्शन नहीं हुआ, नो इन्फेक्शन। और ये जो माइस था ये क्या था, लाइफ, ये बिल्कुल जिंदा था। यहाँ पे क्या है, ये जो आर स्ट्रेन वाले बैक्टीरियाज हैं इसके ऊपर रफ लेयर होती है, ठीक है, जो कि कोई भी इन्फेक्शन कॉज नहीं करता। इसने आर स्ट्रेन वाले बैक्टीरियाज ने माइस के अंदर कोई भी इन्फेक्शन नहीं शो किया और जो स्मूथ वाले बैक्टीरियाज थे उन्होंने निमोनिया कॉज कर दिया था। फिर उन्होंने क्या किया, ये था पहला केस, ये था सेकंड, फिर थर्ड में उन्होंने क्या किया, थर्ड में उन्होंने हीट किल्ड एस स्ट्रेन डाला। क्या किया, हीट किल्ड एस स्ट्रेन। जब उन्होंने heat killed S strain inject किया एक माइस के अंदर तो क्या हुआ, ये माइस है, जब इस माइस के अंदर उन्होंने हीट किल्ड वाला जो, जब इस माइस के अंदर उन्होंने हीट किल्ड एस स्ट्रेन को इंजेक्ट किया तो ये जो माइस था ये बिल्कुल जिंदा था। ठीक है, यहाँ पे देखो एस स्ट्रेन जब डाला था तो वो मर गया था, बट जब उसको हीट करके डाला तो ये जो है, ये माइस जो है ये जिंदा था, ये नहीं मरा। क्यों नहीं मरा? हम पानी को उबालते हैं, क्यों उबालते हैं? ताकि उसके सारे बैक्टीरियाज मर जाए। ठीक है, ऐसे ही जब एस स्ट्रेन को बॉईल किया, उसको एस स्ट्रेन को जब हीट किया तो वो जो है वो ब्रेक हो गया, उसका जो, वो मर गया, पहले ही वो मर चुका है, तो वो क्या इन्फेक्शन कॉज करेगा, है ना। तो यहाँ पे इन्होंने, इसने कोई भी इन्फेक्शन कॉज नहीं किया और, <coughs> और ये जो माइस था ये बिल्कुल जिंदा था। Now in the fourth case उन्होंने क्या किया, अब ना तो आप देख रहे हो कि इसमें भी माइस जिंदा है और इसमें भी माइस जिंदा है। अब उन्होंने ये हीट किल्ड एस स्ट्रेन और ये जो आर स्ट्रेन था उन दोनों को मिक्स कर लिया। ठीक है, क्या क्या उन्होंने अब इंजेक्ट किया, heat killed S strain plus R strain. R strain is what, rough strain. जब इसको उन्होंने इंजेक्ट किया माइस के अंदर तो माइस को जिंदा रहना था या मर जाना था, बताइए। जब इसको उन्होंने इंजेक्ट किया माइस के अंदर तो ये जो माइस था ये मर गया। ठीक है, ये मर गया। आप देख रहे हो कि हीट किल्ड वाले केस में भी ये जिंदा है, रफ स्ट्रेन वाले केस में भी ये जिंदा है, तो इसको यहाँ पे भी जिंदा होना था, बट ये तो मर गया। उस टाइम फिर ग्रिफिथ ने ये एक्सपेरिमेंट शो किया, ये कंक्लूजन निकाला कि ये जो एस स्ट्रेन था जब इसको हीट किया गया तो हो सकता है ये जो बैक्टीरिया था उसके अंदर का जो जेनेटिक मटेरियल है वो टूट के बाहर आ गया, इसकी जो पॉलीसेकेराइड लेयर थी वो अलग हो गई, उसके सारे जो मटेरियल्स थे वो अलग हो गया। फिर ये वाला जो इसका जेनेटिक मटेरियल था ये इस आर स्ट्रेन ने ले लिया और ये आर स्ट्रेन कन्वर्ट हो गया एस स्ट्रेन में।
ठीक है, ये जो आर स्ट्रेन था इसने खुद को कन्वर्ट कर लिया स्मूथ स्ट्रेन में और अपने ऊपर एक, अ, पॉलीसेकेराइड लेयर डेवलप कर ली जैसे कि स्मूथ स्ट्रेन के पास थी, और वो खुद इन्फेक्शियस हो गया और उसने ए, इस माइस को इन्फेक्शन कॉज कर दिया जिसकी वजह से माइस की डेथ हो गई। और मैं एक बार फिर से रिवाइज कर रही हूँ। सबसे पहले फ्रेडरिच, फ्रेडरिच ग्रिफिथ ने Transforming principle दिया था 1928 में। उन्होंने बहुत सारे सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट्स किए थे जिसमें जो ट्रांसफॉर्मेशन शो किया था, तो सबसे बेस्ट ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी के बैक्टीरिया ने शो किया था। उन्होंने क्या किया, उन्होंने दो स्ट्रेन लिए, एक लिया स्मूथ स्ट्रेन, एक लिया रफ स्ट्रेन। जो स्मूथ स्ट्रेन था उन बैक्टीरिया के उप-, सेल्स के ऊपर एक म्यूकस की लेयर थी और जो रफ स्ट्रेन था वो रफ था, उसके पास कोई भी म्यूकस लेयर, पॉलीसेकेराइड लेयर नहीं थी। जब उसने इस एस स्ट्रेन को इंजेक्ट किया माइस के अंदर, दिस इज द माइस, जब उसने इस माइस के अंदर एस स्ट्रेन को इंजेक्ट किया तो माइस जो है उसकी डेथ हो गई, वो मर गया। जब उसने एस स्ट्रेन को इंजेक्ट किया माइस के अंदर तो माइस जो है वो जिंदा था, क्योंकि इस केस में क्या हुआ, इसके आसपास जो म्यूकस की लेयर थी वो उसकी बॉडी में जाके अटैच हो गई और, अ, स्टिक हो गई और उसने इन्फेक्शन कॉज कर दिया, जिसकी वजह से माइस की डेथ हो गई। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे कोई भी म्यूकस लेयर नहीं है। Now in the third case फिर उन्होंने क्या किया कि ये जो एस स्ट्रेन था इसको उन्होंने हीट कर लिया। जब उन्होंने हीट किया तो वो जो बैक्टीरिया था वो ऑलरेडी मर चुका है हीट करने पे, तो अब उसको जब इंजेक्ट किया तो वो कोई भी उसने, अ, इन्फेक्शन कॉज नहीं किया। इन्फेक्शन कॉज ना करने के कारण जो माइस है वो जिंदा है। फिर उन्होंने क्या किया, इस हीट किल्ड एस स्ट्रेन और आर स्ट्रेन दोनों ही केस में लाइफ जो, अ, माइस जो है वो जिंदा है, इन दोनों को उसने क्या किया, मिक्स कर लिया। जब इन दोनों को मिक्स करके उसने माइस में इंजेक्ट किया तो माइस मर गया। जब यहाँ पे ये जिंदा है, यहाँ पे जिंदा है, तो यहाँ पे भी जिंदा होना था, बट यहाँ पे तो माइस मर गया। तो क्या रीजन था जिसकी वजह से माइस मर गया? तो उन्होंने ये, अ, कंक्लूजन निकाला कि हो सकता है कि यहाँ पे जब इस एस स्ट्रेन को जब हीट किया तो वो बैक्टीरिया ने अपने जो बॉडी पार्ट्स हैं उनको सब अलग कर लिया होगा, वो डिस्ट्रॉय हो गया होगा, तो उसका जेनेटिक मटेरियल बाहर आ गया कल्चर में, उसका जो, अ, म्यूकस लेयर थी वो बाहर आ गई, उसके सारे जो पार्टिकल्स थे वो टूट के डिस्ट्रॉय हो गए। तो अब जब इन दोनों को मिक्स किया गया तो ये जो एस स्ट्रेन से जो भी इसके जेनेटिक मटेरियल, जो भी पार्टिकल्स निकले होंगे, डीएनए, आरएनए, प्रोटीन, तो इसका जेनेटिक मटेरियल इसने ले लिया। लड्डू मिल रहा है तो हम तो खाएँगे, ठीक है, वही वाली कंडीशन। तो इसने भी क्या किया, इस आर स्ट्रेन ने इसका जेनेटिक मटेरियल ले लिया और खुद को उसने कन्वर्ट कर लिया एस स्ट्रेन में, ठीक है। पहले उसके पास कोई म्यूकस की लेयर नहीं थी, लेकिन अब क्या है, उसके पास म्यूकस की लेयर है और वो खुद को कन्वर्ट कर चुका है एस स्ट्रेन में। और एस स्ट्रेन में कन्वर्ट करने के बाद उसने क्या किया, ये माइस के, माइस में इन्फेक्शन कॉज किया, जिसकी वजह से जो माइस है उसकी डेथ हो गई। तो ऐसे ग्रिफिथ ने Transforming principle दिया था कि वो इसका कोई भी बायोकेमिकल नेचर जो है वो एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे कि एक्चुअली में जो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है वो डीएनए है, आरएनए है, प्रोटीन है, क्या है वो, वो तो कुछ भी हो सकता है। बस उन्होंने बताया कि हाँ ट्रांसफॉर्मेशन हुआ जेनेटिक मटेरियल का, क्योंकि ये मेंडल ऑलरेडी, अ, एक्सप्लेन कर चुके थे कि जो जेनेटिक मटेरियल है वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफ़र होता है, बट क्या होता है ये नहीं बताया था। और ये Transforming principle जो है ये ग्रिफिथ ने शो कर दिया था, बट ये कोई भी इसका लिमिटेशन शो नहीं कर पाए थे। आगे और एक्सपेरिमेंट्स पढ़ने के लिए stay into Biology Bites by Lakshmi. Thank you. Please don't uh, forget to subscribe the channel and like the videos. Thank you so much.